Tulsi का पौधा भारत के लगभग हर घर में पाया जाता है और हम इसे बहुत ही पवित्र मानते हैं। हिंदू धर्म में इसकी पूजा की जाती है। तुलसी का पौधा हमारी आस्था का प्रतीक माना गया है, बल्कि इसमें कई प्रकार के औषधि गुण भी पाए जाते हैं, इसीलिए आयुर्वेद में इसे एक खास औषधि के रूप में माना गया है। क्या आप जानते हैं तुलसी के बीज से आपकी मर्दाना ताकत को बढ़ाया जा सकता है? आज हम आपको बताएंगे किस प्रकार से आप तुलसी का उपयोग करके अपनी मर्दाना ताकत को बढ़ा सकते हैं। तुलसी के बीज का सेवन उन पुरुषों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया है जो रात को बिस्तर पर जल्दी डिस्चार्ज हो जाते हैं और अपने जीवन साथी को चरम सुख तक नहीं दे पाते, जिसके कारण उन्हें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। अगर आपको शीघ्र पतन व वीर्य संबंधी समस्या से परेशान हैं तो आप तुलसी एक रामबाण इलाज है। इसके लिए आपको पाँच ग्राम तुलसी के बीज को गर्म दूध के साथ लेना है। आपको इसका सेवन कम से कम दस से पंद्रह दिन तक करना है। आप देखेंगे कि आप दस से पंद्रह दिन के बाद यह अपना असर दिखाना शुरू कर देगा। दस पंद्रह दिन के बाद आप देखेंगे कि आपके शीघ्र पतन की समस्या में कुछ बदलाव आया है। कई बार कुछ महिलाओं को मासिक धर्म के समय कई समस्या का सामना करना पड़ जाता है, जैसे पेट में दर्द, जोड़ों में दर्द, थकान आदि की समस्या के लिए आप तुलसी के बीज का सेवन कर सकते हैं, जिससे के लिए आपको मासिक धर्म शुरू हो उसी दिन से जब तक मासिक धर्म रहे उस दिन तक आपको सुबह शाम तुलसी के बीज का दूध के साथ सेवन करना है। इससे कुछ ही समय में आप देखेंगे आपकी पीरियड से संबंधित सभी समस्याएं समाप्त हो गई हैं। इसके अलावा जिन माताओं बहनों को गर्भ धारण करने की समस्या रहती है उनके लिए तुलसी के बीज रामबाण इलाज है। इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए पाँच पाँच ग्राम तुलसी के बीज सुबह शाम पानी के साथ लें जब तक मासिक धर्म रहे। मासिक धर्म समाप्त हो जाने के बाद आपको माजूफल का चूर्ण बना लेना है और दस से पंद्रह ग्राम सुबह शाम तीन दिन तक लेना है। ऐसा करने से आपको गर्भ धारण करने में काफ़ी मदद मिलेगी। तो ये थी दोस्तों तुलसी से जुड़ी छोटी सी महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और साथ में वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और ट्विटर पर अपने दोस्त और फैमिली के साथ शेयर करें। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। स्वस्थ रहे, मस्त रहे। जय हिंद दोस्तों।